एक्टर Sushant Singh Rajput जिस तरह से इस दुनिया को छोड़कर चले गए हैं, उनके साथ उनकी मौत का राज भी चला गया है। पुलिस की तमाम पूछताछ और इन्वेस्टिगेशन के बावजूद अभी तक इस मामले का कोई खुलासा नहीं हो पाया है कि आखिर सुशांत ने सुसाइड किया था या उनका मर्डर हुआ था। हर कोई केस को जल्द से जल्द सुलझाने के लिए सीबीआई की जांच की मांग कर रहा है। जिस तरह से सुशांत के करीबी और परिवार को ये यकीन नहीं हो पा रहा है कि सुशांत कैसे सुसाइड कर सकते हैं, वहीं एक्टर Shekhar Suman को भी इस बात पर ज़रा भी विश्वास नहीं हो पा रहा है। अब Shekhar Suman ने केस के जल्द से जल्द खुलासा होने के लिए एक Forum खोली है, जिसका नाम है justice for Sushant forum. Actor के इस Forum को खोलने का मकसद सरकार को केस में सीबीआई जांच के लिए फोर्स करना है। शेखर ने ट्वीट कर इस Forum की जानकारी दी है। शेखर चाहते हैं कि सरकार जल्द से जल्द सुशांत केस में सीबीआई की जांच शुरू करे। Shekhar Suman ने बॉलीवुड माफिया और नेपोटिज्म को लेकर अपनी आवाज़ उठाई है। उनका ये भी कहना है कि कुछ सेलिब्रिटीज़ सच को दबाना चाहते हैं और इस Forum के ज़रिए वो इन सेलिब्रिटीज़ का खुलासा करना चाहते हैं। वहीं हाल ही में Shekhar Suman ने अपनी निराशा व्यक्त की और खुलासा किया कि वो इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है कि सुशांत, जो एक मजबूत इरादों वाला और intelligent लड़का था, वो सुसाइड नोट छोड़े बिना अपनी जान कैसे लेगा। वे सोचते हैं कि केस में जो दिखाई दे रहा है उससे कई ज़्यादा चीज़ें हैं जो छिपी हुई है। अब देखना होगा कि सुशांत को इंसाफ दिलाने में Shekhar Suman की ये मुहिम कितनी कामयाब होती है और कब मामले की सीबीआई जांच शुरू होती है। तब तक के लिए देखते रहिए हमारे चैनल bollypeeps को, और अगर आपने Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को Subscribe करें।